कॉंग्रेस के राष्ट्र प्रवक्ता अजय कुमार ने कहा कि पिछले कई सालों से पुलिस के कारे प्रनाली में सुधार नहीं हुआ है जेल में जादातर बंद अनुसूचित जाती जन जाती पिछड़ा वर्ग मुसल्मान और उच वर्ग के वैसे लोग जो गरीब रेखा से नीचे हैं उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों की संख्या सत्तर प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत अपराधी अंडर ट्रायल में है इनमें से 90 प्रतिशत पेशेवर अपराधी नहीं है जो आपसी घरीलू जगड़े के कारण जेल में बंद है इसमें सुधार की आवशक्ता है डॉक्टर अजे कुमार मीडिया से अपचारिक मिलन के आवसर पर बातचित कर रहे थे उन्होंने कहा कि विधायक और सांसद हम लोग जो चुनते हैं वो वास्तम में कानून बनानी के लिए चुनते हैं लेकिन हम उनसे अपेक्षा रोड नाली, सडक बिजली, पानी की रखते हैं इसलिए विवस्था में कोई सुधार नहीं हो रहा है एक प्रश्ण के जवाब में उन्होंने कहा कि एक रुपया चावल देना गलत नहीं है बाकी बचे हुए पैसे से वो अपने बच्चों की पढ़ाई और इलाज के खर्च करते हैं जारकन सरकार के बारे में उन्होंने कहा कि इस सरकार को और मेहनत करनी चाहिए खासकर परेटन छेत्र में अगर काम किया जाए तो काफी लोगों को रोजगार मिलेगा और आई के साधन बढ़ेंगे यह बीपेल वाले से एस्टी अत्यम किष्वार मुस्लमान सेविंटी परसंट क्राइब सतर प्रतिशत लोग का अपराद जो है अंडर ट्राइब प्रतिशत पेशे वर अपरादी नहीं है मतलब है कि बीपीट से गती हुआ था तो मात प्रतिशत बढ़ा दिया तो पीट दिया था तो बन गया यही है और सड़ वाज जेल में आप खानों नहीं नहीं बनाते हैं तो उस देश तो गट महीं चल जाएगा अंडर स्पीकिंग तो इस इंपर्टन कोई टाइम है नहीं है कोई बोले का चंडी पाट पड़ा दो कोई बोले का कि यहां पर करा दो जो शिराप जो से बोड़ दो कोई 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 कि असली मंत्री लोग दूसरी बात इंट्रेस्टिंग चीज क्या है आप देजिए जिए पार्लिमेंट और एसेबली बैटना बंग कर दिया है करजा में डूबल है किसान जानत रहे हर इनसान बंद रहे हर जबान चूप रहे हर इनसान विस मन तेरा देखा लें पचास जार कर कर जां एक रुपया में माप करा ले